Hello everyone. This video is for class 2 and today we gonna discuss lesson 15 Obey the Elders. Obey the elders means बड़ों का आदर करना। Elders means जो भी बड़े लोग होते हैं हम उसे क्या बोलते हैं? Elders. Obey means आदर करना। तो बड़ों का आदर करना, बड़ों की आज्ञा मानना, जो भी बड़े बोलते हैं वो हमें माननी चाहिए। ओके, तो इस टॉपिक के ऊपर हम ये लेसन पढ़ेंगे। So let's start. There was a pond in a village. There was a pond in a village. Village means गांव। गांव में एक क्या था? पॉन्ड था, मीन्स एक तालाब था गांव में। Ducks swam in it. They used to go into the pond and come out of it. तो क्या हुआ, जो डक थी वो उसमें जाना, डक जो है वो उसमें स्वैम मीन्स तैर रही थी। ओके, डक जो है इतनी सारी, सी here duck, तो ये जो डक्स हैं ये क्या कर रही थी? तैर रही थी। They used to go into the pond and come out of it. वो लोग अंदर जाती थी और बाहर आती थी। तो डक क्या कर रही थी? डक तालाब में, पॉन्ड में स्वैम कर रही थी and they use to go into the pond and come out of it. Okay, a chick with its mother lived close to the pond. एक चिक था, मीन्स हेन का बेबी, हेन का बच्चा, तो उसे हम क्या बोलते हैं? चिक। तो चिक जो है वो अपनी मदर के साथ इस पॉन्ड के पास ही रहता था। ओके, चिक अपनी मदर के पास इस पॉन्ड के पास में ही रहता था। It saw the duck swimming. Chick ने देखा कि डक्स जो है वो तैर रही हैं, स्विम कर रही हैं। It wish to have a dip. तो जब चिक ने देखा कि ये डक जो है वो स्विम कर रही है तो इसे भी मन कर रहा था कि वो भी जाके, ये भी चिक भी जाके स्वयं करे। चिक को मन कर रहा था कि मैं भी जाके वहाँ तैरूँ, ओके, मैं भी पानी में घुसूँ। It wish to have a dip means डूबना, तो ये भी उसमें तैरना चाहती थी, ओके, डक के जैसे। It said to its mother, can I swim in the pond. तो चिक ने बोला अपनी मदर को, चिक ने अपनी मदर को क्या बोला कि क्या मैं पॉन्ड में स्विम कर सकती हूँ, इस तालाब में क्या मैं इस तालाब में तैर सकती हूँ।
The mother hen said, तो मदर जो मदर, ये मदर इस क्या बोलते हैं? हेन बोलते हैं। हेन के बी, हेन की बेबी को क्या बोलते हैं? चिक। तो हेन बोलती है, चिक की मदर बोलती हैं, no you can't swim, don't go there, if you go into the pond you will die. तो मदर क्या बोलती है? नहीं, उधर आप स्विम नहीं कर सकते हो, you can't swim, आप स्विम नहीं कर सकते हो, वहाँ मत जाना, डोंट गो there. अगर तुम जाओगे, अगर तुम वहाँ जाओगे तो you will die, तो तुम मर जाओगी, you will die. अगर तुम वहाँ जाओगी तो मर जाओगी, इसीलिए वहाँ मत जाना, ऐसे बोलती है। The sun was shining brightly, sun जो है वो बहुत अच्छा चम चमक रहा था। It was a very hot day, तो उस दिन वो बहुत अच्छा दिन था, वेरी हॉट डे था उस दिन। आ, क्या था? हॉट डे था और सन भी अच्छा चमक रहा था। The chick forgot its mother's advice. Chick जो है तो क्या हुआ उस दिन उसको लग रहा था कि मैं जाऊँ वहाँ पर पॉन्ड में, तो वो जो है वो अपनी मदर ने उसको एडवाइस दिया था, एडवाइस मीन्स सलाह दी थी उसको कि आप मत जाना वहाँ पर, आप जाओगे तो आप डाई हो सकते हो, डाई मीन्स मरना। ओके, द तो चिक क्या हुआ है, चिक जो है वो भूल गई, फॉरगॉट मीन्स भूलना, वो अपनी मदर के एडवाइस को भूल गई चिक। It said, वो बोलती है डक्स आर वाइट, डक्स भी, डक्स वाइट कलर के हैं। I am also white, मैं भी वाइट कलर की हूँ। वाई कांट I swim, मैं स्विम क्यों नहीं कर सकती हूँ। तो वो बोलती है कि डक्स वाइट है, मैं भी वाइट हूँ, तो मैं क्यों नहीं स्विम कर सकती हूँ। तो अगर किसी का कलर सेम है तो आ, तो क्या होता है कि आ, अगर आप भी उस कलर के हो और वो भी उस कलर का है तो क्या दोनों सेम काम कर सकते हैं? नहीं कर सकते। अगर उसको वो वो कर सकता है और आप नहीं कर सकते हो, अगर आप नहीं कर सकते हो तो आप तो नहीं करोगे। जैसे फ़िश, फ़िश स्विम कर सकती है पूरा अंदर, फ़िश बाहर नहीं आ सकती है, लेकिन आप आप बाहर ही रहते हो, आप अंदर नहीं जा सकते हो। तो वैसे ही बहुत सारी चीज़ें होती है कि वो वो चीज़ कर सकता है और वो और वो चीज़ वो नहीं कर सकता है दूसरा इंसान। तो वो बोलती है कि डक्स वाइट कलर के हैं, मैं भी वाइट कलर की हूँ, तो मैं क्यों नहीं स्विम कर सकती, ये चिक बोलती है। The chick went into the pond, फिर चिक क्या करती है, वो पॉन्ड में चली जाती है। क्या करती है, पॉन्ड में चली जाती है तालाब के अंदर। It swim, it tried to swim, वो तैरने का कोशिश करती है। Try to swim, tried means कोशिश करना।
तो वो स्विम करने का कोशिश करती है। But it was in trouble, लेकिन वो ट्रबल में आ जाती है, उसको बहुत दिक्कत होती है। तो वो उसको वो क्या आ जाती है, किसमें? ट्रबल में आ जाती है। ट्रबल मीन्स मतलब बहुत दिक्कत में आ जाती है। तो उससे वो वो स्विम नहीं कर पा रही होती है। तो वो कोशिश तो करती है लेकिन वो ट्रबल में आ जाती है। It tried to come out of the pond, वो ट्राई करती है, वो कोशिश करती है कि मैं पॉन्ड से बाहर निकलूँ, तालाब से बाहर निकलूँ, लेकिन वो निकल नहीं पाती। It was too late then, लेकिन इतना लेट हो जाता है। आप जैसे कि स्विम कर रहे हो, आपको आती नहीं है तैरना, आपको तैरना नहीं आता, लेकिन आप फिर भी अंदर घुस जाते हो दूसरे को देख के। तो आप जब अंदर घुस जाओगे, आपकी मम्मा ने मना किया है कि आप अंदर मत जाना, पॉन्ड में मत जाना, आपको आपको तैरना नहीं आता है, तो आप भी फिर उसमें जाओगे तो फिर आपने मदर की बात नहीं मानी, आप उसमें चले गए, तो आपको तैरना नहीं आता तो आप कैसे तैरोगे? आपने कोशिश की लेकिन हुआ नहीं। It was too late then. उसके लिए तैरने के लिए, स्विम करने के लिए, अगर दूसरे स्विम कर रहे हैं तो उसको देख के आपको भी स्विम करने नहीं जाना है, आपकी मदर ने मना किया है, तो आपको पहले तैरना सीखना होगा। ओके, तो पहले आपको सीखना होगा, लर्न करना होगा कि कैसे स्विम करते हैं, फिर आपको जाना होगा। तो इसने क्या किया, इसको तैरना भी नहीं आता था, इसकी मदर ने मना किया कि आप नहीं जा सकते हो, but it was in trouble, तो वो ट्रबल में आ गई, ठीक है, दिक्कत में आ गई। It tried to come out of the pond, वो पॉन्ड से बाहर निकलने की कोशिश की, लेकिन it was too late then, लेकिन बहुत लेट हो चुका था। The poor little chick was drowning in the pond. Poor little chick, जो ये चिक है वो वो अंदर पॉन्ड के अंदर वो डूबते जा रही थी। Drowning in the pond, drowning means डूबते जा रही थी पॉन्ड के अंदर। Then come to next page. The duck saw it drowning. See here, duck इसको देखती है कि वो डूब रही है। डक देखती है कि चिक जो है वो डूब रही है। They didn't help it, लेकिन डक हेल्प नहीं करती है, हेल्प नहीं करती है। ए डक सेड, डक डक बोलती है, it is a foolish chick, ये फुलिश चिक है, बेवकूफ़ चिक है। It does not know, does does not know how to swim, इसे पता नहीं है कि कैसे स्विम करते हैं, ये बेवकूफ़ चिक है, इसे पता नहीं है कि स्विम कैसे किया जाता है। Why did I try to swim, फिर ये बोलती है कि मैंने क्यों ट्राई किया, मैंने कोशिश क्यों किया स्विम करने का, मदर ने मना किया था फिर भी मैंने कोशिश क्यों किया। The other duck said, दूसरी डक बोलती है, the mother hen had advised it not to swim but it didn't act on its advice so it has died. तो दूसरी डक बोलती है मदर ने सुझाव दिया था, एडवाइस किया था कि स्विम नहीं करो बेटा, लेकिन चिक जो है, चिक ने अपनी मदर की बात नहीं मानी और उसमें एक्ट नहीं किया उसके मदर के एडवाइस पे, तो इसीलिए वो चिक क्या हुई, मर गई। सो it has died. तो वो बच नहीं पाई, वो डाई हो गई, मर गई। तो इसीलिए बोलते हैं कि ऑलवेज ओबे The Elders, बड़ों का आज्ञा मानना चाहिए, बड़ों की बात मानना चाहिए। तो हमेशा बड़े अच्छे के लिए बोलते हैं, आपके अच्छे के लिए बोलते हैं। सो इस the moral of this story is always act on the advice of the elders. तो मोरल क्या है, इससे हमको, इस स्टोरी से हमें क्या सीखने को मिलता है कि हमें हमेशा बड़ों के एडवाइस को, बड़े, बड़ों के सुझाव को, सुझाव पे हमेशा एक्ट करना चाहिए, उसकी बात मानना चाहिए, हमें उसकी बात, उनकी बात माननी चाहिए। ओके, तो all of you, uh, learn this, all of you read once again by yourself this, okay, and understand it well. And this hard words I will give you later in notes. Okay, thank you everybody.